अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। Tamire Adab हिस्सा चारम की हमारा पार्ट नंबर चौंतीस है और ये चारों मिलकर हमारा पार्ट नंबर एक सौ बीस है। यहाँ से हम पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, हिंदुस्तान में मुसलमानों के आने से पहले यहाँ कोई मरकज़ी हुकूमत नहीं थी। पूरा मुल्क छोटे छोटे रजवाड़ों में बिखरा हुआ था। हर रजवाड़े का अलग अलग राजा हुआ करता था। इस तरह पूरे मुल्क में बेशुमार राजगान की खुद मुख्तार हुकूमतें कायम थी, जिन पर किसी बड़ी हुकूमत का कंट्रोल नहीं था। अब तुम खुद ही सोचो कि जिस घर में सब ही ठाकुर हो और एक का दूसरे पर दबाव न हो, उसका इंतज़ाम क्यों कर दुरुस्त रह सकता है। चुनांचे कुछ ऐसा ही हाल इस उस ज़माने में हिंदुस्तान का था। पूरा मुल्क फलाह बहबूद के इंतज़ाम से खाली था। रिआया की खुशहाली का कोई सरकारी बंदोबस्त नहीं था। राजा देवताओं का दर्जा रखता था और प्रजा की हैसियत पुजारी की तरह थी। फिर जब मुसलमान हिंदुस्तान में आए तो उन्होंने शहर दिल्ली को मरकज़ी पाए तख्त करार देकर पूरे मुल्क को एक किया। रिआया के लिए तालीम का दरवाज़ा खोला। मज़लूमों की फरियाद सुनने के लिए हर जगह कचहरियाँ कायम की। अदना से अदना आदमी के लिए इंसाफ हासिल करना बिल्कुल आसान कर दिया। मुल्क की तिजारत को तरक्की दिया। बेकार ज़मीनों को काबिल काश्त बनाया। नए नए शहर आबाद किए। दरियाओं पर पुल बंधवाए। जगह जगह सड़कें बनवा कर एक शहर को दूसरे शहर से मिला दिया। सड़कों के दोनों जानिब दरख्त लगवाए ताकि राहगीर धूप न खाएं, पेड़ों की छाँव में आराम से सफ़र करें। आज हिंदुस्तान की जो सबसे लंबी सड़क ग्रांड ट्रंक रोड के नाम से मशहूर है, वो शेर शाह सूरी की बनवाई हुई है। ये सड़क बंगाल के शहर मुर्शिदाबाद से निकली है और भागलपुर, सहसाराम, बनारस, इलाहाबाद, कानपुर, दिल्ली, लाहौर होती हुई पेशावर तक चली गई है। अलगर्ज़ मुसलमानों ने हिंदुस्तान के सुधारने और संवारने में पूरी तवज्जो से काम लिया। सल्तनत का ख़जाना सर्फ करके मुल्की इंतज़ाम को ठोस बनाया। उनके दौरे हुकूमत में हिंदुस्तान की खुशहाली सुनकर यूरोप वाले इस मुल्क को सोने की चिड़िया कहते थे। मश्क नंबर एक, फ़ेल अम्र, वो फ़ेल जिसे सुनकर किसी काम की तलब समझी जाए, जैसे आ तू, पढ़ तू, तुम लिखो, जाओ, लाओ। नंबर दो, फ़ेल नहीं, वो फ़ेल है जिसे सुनकर किसी काम की रोक समझी जाए, जैसे मत पढ़, न दो, तुम मत जाओ। नंबर तीन, माजी, हाल, मुस्तकबिल, अम्र नहीं, ये सब फ़ेल मसदर से बनते हैं, जैसे लाना मसदर है, इससे फ़ेल माजी लाया बनेगा, यूं ही लाता है, लाएगा।
लातू मत लातू भी लाना से बनेगा। नंबर चार, मरकज़ी हुकूमत किसी मुल्क की बड़ी हुकूमत जिसके दबाव में छोटी हुकूमतें हो। जनरल फ़ौज का बड़ा अफसर। सवालात सवाल किए जमा है। सवाल नंबर एक, गौरी ने किस सन में दिल्ली फतह किया? यह है कि सुल्तान महमूद गौरी का दिल्ली और अजमेर पर पाँच सौ अट्ठासी हिजरी मुताबिक ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में कब्ज़ा हो गया। यानी उन्होंने इस पाँच सौ अट्ठासी हिजरी मुताबिक ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में उन्होंने उस पर यानी उसको फ़तह कर लिया, उस पर काबिज़ हो गए। नंबर दो, मुस्लिम बादशाहों ने हिंदुस्तान में आकर क्या इंतज़ाम किया? और दो का जवाब यहाँ पे है। देखा फिर जब मुसलमान हिंदुस्तान में आए तो उन्होंने शहर दिल्ली को मरकज़ी पायतख्त करार देकर पूरे मुल्क को एक रियाया एक किया। रियाया के लिए तालीम का दरवाज़ा खोला, मज़लूमों की फरियाद सुनने के लिए जगह जगह कचहरियाँ कायम की, अदना से अदना आदमी के लिए इंसाफ हासिल करना बिल्कुल आसान कर दिया। यही सारे काम किए। उन्होंने क्या किया, मुल्क की तिजारत को तरक्की दिया, बेकार ज़मीनों को काबिल काश्त बनाया, नए नए शहर आबाद किए, दरियाओं पर पुल बंधवाए, जगह जगह सड़कें बनवाई। पूरा आप यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं। बताओ, बताया, बताएगा का मज़दर क्या होगा? इसका मज़दर होगा बताना। और नंबर चार है कि आओ ये कौन सा फ़ेल है और इसका मसदर क्या है? आओ, आओ ये फ़ेल अम्र है और इसका मसदर होगा आना, यानी मसदर क्या है? आना। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।